नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है UP board class by Imran. मैं आपका दोस्त और होस्ट इमरान। आज हम आपको class 10th science सब्जेक्ट के नूतन पब्लिकेशन की बुक जो कि डॉक्टर KUMAR mittal जी के द्वारा लिखी गई है, इसके फोर्थ Lesson जिसका नाम है कार्बनिक यौगिक या organic compound, इसके MULTI OBJECTIVE QUESTION का क्लियरिफिकेशन कराएंगे। लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 3 तक पूरी टॉपिक को कंप्लीट कर दिया है। वहां पर एक एक क्वेश्चन का मल्टी ऑब्जेक्टिव क्लियरिफिकेशन कर दिया गया है। अब आज हम LESSON 4 का क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 10 तक के प्रश्नों का क्लियरिफिकेशन करेंगे। वीडियो शुरू होने से पहले एक बात कहना चाहेंगे कि अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं, अपने दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में बताएं, हमारे वीडियो को लाइक कमेंट करें ताकि हम ये समझ सकें कि आप हमारे वीडियो को एंजॉय कर रहे हैं। टाइम ना बर्बाद करते हुए LESSON 4 कार्बनिक यौगिक जिसका नाम है organic compound, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन कह रहा है कि सहसंयोजक द्विआबंध बनता है। चार विकल्प दिए गए हैं। कौन सी ऐसी स्थिति है जब सहसंयोजक द्विआबंध बनता है? इलेक्ट्रॉन युग्म के स्थानांतरण द्वारा, एक इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा, दो इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा और तीन इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस क्वेश्चन में दिया गया है कि सहसंयोजक द्विआबंध कब बनता है। तो सबसे पहले तो हमें यह मालूम होना चाहिए कि सहसंयोजक बंध कब बनता है, और बाकी एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध ये तो आप जानते ही हैं कि ये कब इस्तेमाल होता है। तो आइए स्क्रीन पे हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि सहसंयोजक बंध कैसे बनता है। आप स्क्रीन पे सहसंयोजक आबंध मतलब कोवैलेंट बॉन्ड की परिभाषा देख रहे हैं और इस परिभाषा में बताया गया है कि ये एक इस प्रकार का आबंध होता है जिसमें परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों की सहभाजन होता है या समान संख्या में भागीदारी होती है। संयो-, सहसंयोजी आबंध में अनेक प्रकार की पारस्परिक क्रियाएं होती हैं। अगर एक इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी होती है तो यह कहलाता है एकल सहसंयोजक बंध, और दो इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी होती है तो यह कहलाता है द्वि सहसंयोजक बंध, और तीन इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी होती है तो यह कहलाता है त्रिसहसंयोजक बंध। तो अब हम वापस अपने प्रश्न पे जाते हैं ताकि हम बेहतर तरीके से क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर पाए।
अब जब हम वापस अपने क्वेश्चन को देख रहे हैं तो हमें यहाँ पर विकल्प बी, विकल्प सी और विकल्प डी नजर आ रहा है। विकल्प बी में कहा जा रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा, और बी में दो इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा, और डी पे कहा जा रहा है कि तीन इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा। क्वेश्चन आपका कह रहा है कि सह संयोजक द्विआबंध कब बांधता है, तो परिभाषा से हमको पता चला कि इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी द्वारा बनेगा सह संयोजक बंध, और द्विआबंध कब बनेगा, जब दो इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी साझेदारी हो रही हो। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर एक का विकल्प सी पूरी तरीके से सही है कि दो इलेक्ट्रॉन युग्म की साझेदारी के साझेदारी के द्वारा सह आबंध बनता है। क्वेश्चन नंबर दो आपकी स्क्रीन पर, बड़ा ही आसान क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन कह रहा है कि आपको बताना है कि कार्बन, कार्बन का परमाणु क्रमांक सभी लोग जानते हैं छह, और यहाँ क्वेश्चन में जो ब्रैकेट में दिखाया जा रहा है दो कॉमा चार, ये कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको दिखाया जा रहा है। बोल रहे हैं कार्बन की संयोजकता कोश में चार इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। कार्बनिक यौगिक के निर्माण के लिए इसकी प्रवृत्ति होती है। चार विकल्प दिए गए, करें चारों इलेक्ट्रॉन खोकर सी फोर प्लस धनायन बनाना, चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त करके फोर माइनस ऋण आयन बनाना, दूसरे परमाणुओं के साथ चार इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी साझेदारी करना, और चौथा नंबर दिया गया है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, आपने क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, आपको यहाँ पर कुछ भी अनुमान लगाने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है। आपको पता है यदि संयोजी कोश में चार इलेक्ट्रॉन उपस्थित है तो वो यूं ही, वो तत्व यूं ही किसी को चार इलेक्ट्रॉन नहीं देगा। ठीक है, वो कोशिश करेगा कि दूसरे से चार इलेक्ट्रॉन मिल जाए और वो स्थायित्व को प्राप्त कर ले, ठीक है, या अपनी कक्षा को पूरा कर ले। तो यहां पर कौन सा विकल्प सही आएगा कि जब कार्बन किसी चीज के साथ या किसी धातु के साथ, किसी तत्व के साथ संयोजकता करेगा तो वो ये कोशिश करेगा कि उसकी चार जो संयोजकताएं हैं वो दूसरे परमाणुओं के साथ समान साझेदारी करें, ताकि उन परमाणुओं की भी संयोजकताएं संतृप्त हो जाए और कार्बन की भी संयोजकताएं संतृप्त हो जाएं। कार्बन परमाणु की जो प्रकृति होती है वो समचतुष्फलकी होती है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर दो का विकल्प सी सही है, क्योंकि कार्बन की जो बाह्यतम कक्षा है संयोजी कोश, उसमें चार इलेक्ट्रॉन उपस्थित है और नियमतः दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, आठ। इसलिए कार्बन कोशिश करेगा कि अन्य तत्व उसे चार इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी प्रदान करे और वो अपनी संयोजी कोश को संतृप्त कर पाए।
क्वेश्चन नंबर तीन पूरी तरीके से नया है। आपसे पूछा जा रहा है कि आपको बताना है कि बक मिनिस्टर फुलरीन, फिर से देखेंगे, बक मिनिस्टर फुलेरीन या कहीं कहीं पर यह फुलरीन भी लिखा रहता है, का सूत्र क्या होता है। तो मैं आपसे केवल इतना ही कहना चाहूंगा कि बक मिनिस्टर फुलरीन जो होता है ये कार्बन का अपर रूप होता है। जैसे कि हम लोग जानते हैं ना कि C one meth, C two eth, C three prop, C four but, C five pent, C six hex, इसी तरीके से जो बक मिनिस्टर फुलरीन होता है ये कार्बन का अपर रूप होता है। और ये किससे प्रदर्शित होता है? सी साठ से प्रदर्शित होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने दिमाग में रखिएगा। हम आपको स्क्रीन पर फुलरीन की जो संरचना होती है उसके बारे में एक चित्र है वो प्रदर्शित करने जा रहे हैं। चित्र में आपको दो आकृतियां दिखाई दे रही हैं। आपको बताना चाहते हैं कि ये दोनों ही आकृतियां फुलरीन का स्ट्रक्चर है। तो I hope कि आप आगे से याद रखेंगे कि फुलरीन कार्बन का अपर रूप होता है और इसका जो सूत्र होता है ये सी सिक्सटी होता है, मतलब सी साठ। और इस तरीके से क्वेश्चन नंबर तीन का विकल्प ए पूरी तरीके से सही है। हम क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपर रूप विद्युत का सुचालक होता है? कह रहे हैं हीरा होता है या ग्रेफाइट होता है, कोयला होता है या लकड़ी का कोयला होता है। तो सबसे पहले तो हम इस पर यहीं पर दो विकल्पों पर विचार विमर्श कर लेते हैं। देखिए, जो कोयला और लकड़ी का कोयला है ये तो विद्युत का कुचालक है, सुचालक नहीं है। अगर हम इस पे विद्युत धारा प्रवाहित करें तो विद्युत धारा इससे प्रवाहित नहीं होगी। और हीरे को देखते हैं, अब दो रूप और बचे, हीरा और ग्रेफाइट। सबसे पहले विकल्प ए हीरे के बारे में बात करते हैं। देखिए, आपकी स्क्रीन पर हमने लिख करके डाला हुआ है कि हीरा एक पारदर्शी रत्न है, यह रासायनिक रूप में कार्बन का शुद्धतम रूप होता है। हीरा में जो कार्बन परमाणु होता है ये अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ सहसंयोजी बंध के द्वारा जुड़ा रहता है। कार्बन परमाणुओं के बाहरी कक्षा में उपस्थित चारों इलेक्ट्रॉन सहसंयोजी बंध में भाग ले लेते हैं तथा एक भी इलेक्ट्रॉन स्वतंत्र नहीं होता है। यही कारण है कि इसमें कोई मोशन नहीं आता है और हीरा ऊष्मा तथा विद्युत का कुचालक होता है। I hope कि आप समझ पाए होंगे कि हीरा कुचालक क्यों है। जबकि इसके विपरीत जो ग्रेफाइट होता है ये कार्बन का शुद्धतम एवं स्थायी असंतृप्त रूप होता है। इसकी जो संरचना होती है ये खट फलकी होती है। इसमें कार्बन के तीन जो रूप होते हैं वो आबंधित होते हैं, जिसके सेट कोनी कार्बन परमाणुओं से दूसरे कार्बन परमाणुओं तक घूम सकते हैं और यही कारण है कि ये विद्युत तथा ऊष्मा के सुचालक होते हैं। तो आपको पता चल गया कि क्वेश्चन नंबर चार का विकल्प बी पूरी तरीके से सही है कि ग्रेफाइट में कार्बन परमाणु स्वतंत्र होने के कारण वो विद्युत का और ऊष्मा का सुचालक होता है।
क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर पांच कह रहा है कि कार्बन के यौगिकों की संख्या अधिक होती है, इसका क्या कारण है? आपने देखा होगा कि आपके पास जो यौगिक होते हैं तमाम कार्बन के यौगिक होते हैं। क्या रीजन है कि कार्बन के ही यौगिक सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं? तो कह रहे हैं कि पहला कारण हो सकता है कि कार्बन एक अधातु है, दूसरा कारण हो सकता है कि कार्बन के यौगिकों के गलनांक कम होते हैं, तीसरा कारण है कि कार्बन के यौगिक प्रकृति में पाए जाते हैं, और चौथा कारण है कि कार्बन में श्रृंखलन अर्थात श्रृंखला बनाने का गुण पाया जाता है। तो अभी सभी लोग जानते हैं कि जो कार्बन होता है ये चतुष्फलकी होता है। इसका मतलब यह है कि इसकी चार संयोजकताएं दूसरे तत्वों या परमाणुओं से संयोग करने के लिए उपस्थित रहती हैं। यही कारण है कि कार्बन परमाणु के यौगिकों की संख्या सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि इस तत्व के अंदर जो है हमारा श्रृंखला बनाने की प्रवृत्ति होती है। क्वेश्चन नंबर पांच का विकल्प डी पूरी तरीके से सही है। आई होप कि आपने इन क्वेश्चनों को एंजॉय किया होगा। क्वेश्चन नंबर छह कह रहा है कि कार्बन टेट्राक्लोराइड सिल्वर नाइट्रेट के साथ कोई अवक्षेप नहीं देता है, इसका क्या कारण है? तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां से दो महत्वपूर्ण सवाल और निकल रहे हैं बहुविकल्पी, उनको आप अपने दिमाग में एकत्र कर लीजिए। पहला तो ये बन रहा है कि कार्बन टेट्राक्लोराइड इसका सूत्र क्या होता है? तो भैया इसका सूत्र होता है सी सी एल फोर। ध्यान रखिएगा, पहला सी कार्बन को प्रदर्शित कर रहा है और बाद में जो सी एल लिखा हुआ है वो क्लोरीन को प्रदर्शित कर रहा है। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड का फार्मूला होता है सी सी एल फोर और आगे दिया गया है सिल्वर नाइट्रेट, तो आप सभी लोग जानते हैं कि इसका फार्मूला होता है ए जी एन ओ थ्री। आप क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। कार्बन टेट्राक्लोराइड सिल्वर नाइट्रेट के साथ कोई अवक्षेप नहीं देता है, इसका क्या कारण है? चार विकल्प दिए गए हैं, संकर लवण बना लेना, क्लोरीन का निकल जाना, सिल्वर नाइट्रेट सिल्वर आयन नहीं देता है, और चौथा विकल्प है कार्बन टेट्राक्लोराइड आयन नहीं देता है। चार आपको विकल्प दिए गए, आपको सही विकल्प का पता लगा करके बताना है। सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं कि जो कार्बन टेट्राक्लोराइड होता है ये एक सहसंयोजक यौगिक होता है, ठीक है। और सहसंयोजक यौगिक है तो इसका मतलब है कि इसकी बॉन्डिंग बहुत ज्यादा मजबूत होती है, और यही कारण है कि सी सी एल फोर जो है वो सिल्वर नाइट्रेट अर्थात ए जी एन ओ थ्री के साथ क्रिया नहीं करता है, ठीक है। अब जब ये ए जी एन ओ थ्री के साथ क्रिया नहीं करेगा तो कौन सा सुटेबल तर्क दिया जाएगा इसके लिए, कौन सा सुटेबल विकल्प होगा? तो विकल्प ये होगा कि जो सिक्स का डी नंबर है, कार्बन टेट्राक्लोराइड क्लोराइड आयन नहीं देता है। क्यों नहीं देता है क्लोराइड आयन? आपको रीजन बना बता चुके हैं कि टेट्राक्लोराइड जो है वो कोवैलेंट कंपाउंड का निर्माण करता है, सहसंयोजक यौगिक का निर्माण करता है। यही कारण है कि कार्बन टेट्राक्लोराइड अपने अंदर से क्लोराइड आयन को अलग नहीं करता। क्वेश्चन नंबर विकल्प डी पूरी तरीके से सही है। क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर सात UP BOARD एग्जामिनेशन में 2012 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन कह रहा है कि कार्बनिक यौगिक अकार्बनिक यौगिकों की तुलना में चार विकल्प दिए गए, जल में अधिक घुलनशील होते हैं, साधारणतया यह जटिल नहीं होते हैं, वह इनका अणुभार कम होता है। सी नंबर में दिया गया है कि जल में वो शीघ्र आयनित हो जाते हैं, और डी नंबर में आपसे कहा जा रहा है कि इनका क्वथनांक व गलनांक अपेक्षाकृत कम होता है। यदि आपने कार्बनिक यौगिकों और अकार्बनिक यौगिकों की परिभाषा और कैरेक्टरिस्टिक गुण अच्छी तरीके से पढ़े होंगे तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से हल कर पाएंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो ए नंबर लिखा हुआ है कि जल में अधिक घुलनशील होते हैं कार्बनिक यौगिक, ये बिल्कुल सही है। अकार्बनिक यौगिक कार्बनिक यौगिक की तुलना में जल में कम घुलनशील होते हैं। अब बी नंबर देखेंगे, कह रहे हैं कार्बनिक यौगिक सामान्यतया जटिल नहीं होते हैं, वह इनका अणुभार कम होता है, बिल्कुल सही है। अकार्बनिक यौगिक ज्यादा जटिल होते हैं। अब सी नंबर में देखेंगे, कहा जा रहा है कि कार्बनिक यौगिक जल में शीघ्र आयनित हो जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और डी नंबर देखेंगे, डी नंबर में आपसे कह रहा है कि इनका क्वथनांक व गलनांक अपेक्षाकृत कम होता है। किसकी अपेक्षाकृत कम होता है? अकार्बनिक यौगिकों की अपेक्षाकृत कम होता है। ये भाई गलत चीज है, क्योंकि कार्बनिक यौगिकों का जो गलनांक और क्वथनांक होता है ये अकार्बनिक यौगिकों की तुलना में अधिक होता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर सात का विकल्प डी पूरी तरीके से सही है। वीडियो के आरंभ में आपको बताया गया था कि इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर एक से क्वेश्चन नंबर टेन तक कवर किया जाएगा, लेकिन क्वेश्चन नंबर सेवन तक पहुंचे हुए ये वीडियो लगभग पंद्रह मिनट का हो गया है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एट से आगे के क्वेश्चन आपको हम अगले वीडियो में कवर कराएंगे। उम्मीद करते हैं कि हमने क्वेश्चंस का जो क्लियरिफिकेशन या उनका जो सोल्यूशन स्पष्टीकरण आपको बताया है वो आपको बेहद पसंद आया होगा और क्वेश्चन को समझने में और याद रखने में आपको बड़ी आसानी रहेगी। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों को भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए। जल्द ही एक नए वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात होगी। तब तक आप अपने घर पे रहिए, लॉकडाउन के नियमों का पालन करिए और मास्क लगा करके ही मार्केट में निकलिए। मैं आपका दोस्त और होस्ट इमरान खान, आपके अपने यूट्यूब चैनल से जिसका नाम है UP board class by Imran. Thank you.